हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं REET Sst में यूनिट फाइव का topic प्रधानमंत्री। इससे पहले हमने राष्ट्रपति का topic कंप्लीट कर लिया है। आप डिस्क्रिप्शन में जाकर वीडियो की लिस्ट देख सकते हैं, वहां पर आपको लिंक दिया हुआ है। तो आइए आज स्टार्ट करते हैं प्रधानमंत्री का topic. प्रधानमंत्री कौन होता है? भारत में संसदीय प्रणाली को अपनाए जाने के कारण औपचारिक रूप से संविधान द्वारा राष्ट्रपति में निहित की गई कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग व्यवहार में प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद द्वारा ही किया जाता है। और प्रधानमंत्री जो होता है वो भारतीय संसद प्रणाली की धुरी होता है। भारतीय संविधान का आर्टिकल नंबर 74 जो है वो प्रधानमंत्री पद की व्यवस्था करता है। भारतीय संविधान के आर्टिकल 74 अनुच्छेद 74 में प्रधानमंत्री के पद की व्यवस्था की गई है। संविधान के अनुच्छेद 75 के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति द्वारा प्रधानमंत्री की नियुक्ति आर्टिकल 75(1 के अकॉर्डिंग की जाती है। और प्रधानमंत्री को शपथ कौन दिलाता है? प्रधानमंत्री को शपथ राष्ट्रपति द्वारा दिलाई जाती है। जो मंत्रिपरिषद होती है वो लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है, लेकिन व्यक्तिगत तौर से पूछ लिया जाए कि मंत्रिपरिषद व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होगी, तो वो प्रधानमंत्री के प्रति होगी। याद रखना, क्वेश्चन पूछा गया है सत्य असत्य में से कि मंत्रिपरिषद जो होती है वो सामूहिक रूप से तो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होगी और व्यक्तिगत रूप से प्रधानमंत्री के प्रति उत्तरदायी होती हैं। तो आपको याद रखना है, शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति द्वारा दिलाई जाती है। और प्रधानमंत्री जो है अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? राष्ट्रपति को संबोधित करते हैं। याद रखिएगा, नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा, शपथ भी राष्ट्रपति द्वारा और त्यागपत्र भी राष्ट्रपति को संबोधित करते हैं। अब आप देखिए कि प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम उम्र क्या निर्धारित की गई है। लोकसभा में लोकसभा में भी 25 वर्ष होती है लोकसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम उम्र, और प्रधानमंत्री भी लोकसभा का सदस्य ही होता है, तो प्रधानमंत्री की न्यूनतम उम्र क्या है बनने के लिए? प्रधानमंत्री बनने के लिए 25 वर्ष निर्धारित की गई है। अब इसके बाद आता है कि प्रधानमंत्री का वर्तमान वेतन कितना है। तो आप देखिए, प्रधानमंत्री का जो पिछला वेतन था वो था पचास हजार रुपये, लेकिन वर्तमान में जो प्रधानमंत्री का वेतन है वो है एक लाख साठ हजार रुपये, प्लस इसके साथ इन्हें भत्ते मिलते हैं संसद सदस्य के रूप में तीन हजार रुपये प्रतिदिन भत्ता मिलता है और हवाई और रेल यात्रा फ्री में मिलती है। तो वर्तमान वेतन पूछ लिया जाए आपसे कि प्रधानमंत्री का वर्तमान वेतन कितना है, तो एक लाख साठ हजार रुपये। अब अपन देखते हैं प्रथम प्रधानमंत्री भारत के कौन थे, तो प्रथम प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू और वर्तमान प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी। इनका कार्यकाल प्रधानमंत्री का कितना होता है? पाँच वर्ष या बहुमत प्राप्ति तक प्रधानमंत्री का कार्यकाल होता है। अब प्रधानमंत्री के देश में स्थिति क्या होती है, रोल क्या होता है प्रधानमंत्री का देश में? देश का वास्तविक कार्यपालिका प्रधान कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। देश का वास्तविक कार्यपालिका प्रधान होता है प्रधानमंत्री।
और बहुमत दल का नेता भी प्रधानमंत्री होता है। जो मंत्रिमंडल होता है उसकी चक्र की दूरी, मंत्रिमंडल रूपी चक्र की दूरी भी कौन कहलाता है? प्रधानमंत्री कहलाता है। और केंद्रीय मंत्रिपरिषद का मुखिया भी प्रधानमंत्री ही होता है। देश की विदेश नीति का जो निर्धारण करता है वो भी प्रधानमंत्री द्वारा ही किया जाता है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है? देश की विदेश नीति का निर्धारक कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। देश की सेनाओं का राजनीतिक प्रधान कौन होता है? देश की तीनों सेनाओं का राजनीतिक प्रधान तो होता है प्रधानमंत्री, याद रखना। राजनीतिक प्रधान कौन होता है? प्रधानमंत्री। देश की सभी योजनाओं नीतियों का अंतिम निर्धारक योजना आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद, राष्ट्रीय एकता और अंतर्राज्यीय परिषद, राष्ट्रीय परिषद का अध्यक्ष भी कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। तो आप याद रखना, देश की सभी योजनाएं जो होती है उन नी-, जो, जो नीतियां जो होती है उनका अंतिम निर्धारक भी प्रधानमंत्री होता है। और योजना आयोग का अध्यक्ष, राष्ट्रीय विकास परिषद, राष्ट्रीय एकता अंतर्राज्यीय परिषद और राष्ट्रीय परिषद का अध्यक्ष भी कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। फिर इसके बाद आता है प्रधानमंत्री के कर्तव्य कौन से आर्टिकल में है? ये क्वेश्चन आया हुआ है, फर्स्ट ग्रेड में भी आया हुआ है। प्रधानमंत्री के कर्तव्य जो होते हैं उसका अनुच्छेद 78 में उल्लेख किया गया है। आर्टिकल 78 में क्या है? प्रधानमंत्री के कर्तव्य हैं। 74 में तो है प्रधानमंत्री के पद का प्रावधान, 75 में है नियुक्ति और 78 में क्या है? प्रधानमंत्री के कर्तव्य। प्रधानमंत्री राष्ट्रपति द्वारा मांगी गई सूचनाओं को उपलब्ध कराता है। राष्ट्रपति को ये अपन ने राष्ट्रपति में पढ़ा था कि राष्ट्रपति अगर प्रधानमंत्री से कोई सूचना माँगता है तो प्रधानमंत्री उसे उपलब्ध कराता है। कौन से आर्टिकल के अकॉर्डिंग? 78 के अकॉर्डिंग। अब आपसे ये पूछ लिया जाए कि कौन से आर्टिकल के अकॉर्डिंग प्रधानमंत्री राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच संवाद की मुख्य कड़ी है, तो वो आर्टिकल कौन सा होगा? 78। प्रधानमंत्री जो होता है वो राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच संवाद की मुख्य कड़ी होता है। अब आप देखिए इससे आगे, प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई। ये 1977 में बने थे प्रधानमंत्री गैर कांग्रेसी जनता पार्टी की सरकार से। तो प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन है? मोरारजी देसाई। और राजस्थान में पूछ लिया जाए आपसे कि राजस्थान में प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कौन थे, तो वो थे भैरव सिंह शेखावत जी। ये भी 1977 में थे जनता पार्टी की सरकार से। अब इसके बाद जो क्वेश्चन बनता है वो है, वह प्रधानमंत्री जो पद ग्रहण के समय किसी भी सदन अर्थात संसद के किसी भी सदन, लोकसभा या राज्यसभा के सदस्य नहीं थे, वो कौन थे? ये क्वेश्चन आता है रहता है एग्जाम में, ध्यान रखना। वह प्रधानमंत्री जो संसद के किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे पद ग्रहण के समय, वो कौन है? पीवी नरसिम्हा राव जी 1991 में, और थे एच डी देवगौड़ा 1996 में। ये दोनों पीएम ऐसे हैं जो संसद के किसी भी सदन के सदस्य नहीं रहे थे। पीएम एच डी देवगौड़ा जो थे वो उन्नीस सौ छियानवे में पद ग्रहण के समय विधानसभा के सदस्य थे। ध्यान रखना, ये लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य नहीं थे। एच डी देवगौड़ा 1996 में पद ग्रहण के समय विधानसभा के सदस्य थे और नरसिम्हा राव जी भी विधानसभा के सदस्य थे। अब इसके बाद आता है प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव के काल में भारत में उदारीकरण का दौर आया था। ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कौन से प्रधानमंत्री के काल में भारत में उदारीकरण का दौर आया था, तो पीएम नरसिम्हा राव के काल में भारत में उदारीकरण का दौर आया था। और नरसिम्हा राव के वित्त मंत्री उस समय कौन थे? मनमोहन सिंह जी थे, जिन्होंने एलपीजी की नीति लागू की थी। एलपीजी का मतलब होता है, एल मतलब तो उदारीकरण, पी निजीकरण और जी होता है ग्लोबलाइजेशन, भूमंडलीकरण। तो याद रखना, नरसिम्हा राव जी के काल में भारत में उदारीकरण का दौर आया था और नरसिम्हा राव जी के वित्त मंत्री मनमोहन सिंह जी ने एलपीजी की नीति लागू की थी, जो जो आगे चलकर भारत के प्रधानमंत्री बने थे मनमोहन सिंह जी। फिर इसके बाद नरसिम्हा राव जी को आठ भारतीय और छह विदेशी भाषाओं का ज्ञान था। ये आठ भारतीय और छह विदेशी भाषाएं जानते थे नरसिम्हा राव जी। और नरसिम्हा राव जी जो हैं ये भारत के एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिनकी सरकार ने अल्पमत में रहते हुए भी पाँच वर्ष का कार्यकाल पूरा किया था। याद रखना, इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि वह प्रधानमंत्री जिनकी सरकार ने अल्पमत में रहते हुए भी पाँच वर्ष का कार्यकाल पूरा किया था वो कौन थे? नरसिम्हा राव जी। अब आते हैं पीएम बनने वाले राज्यसभा सांसद या सदस्य। ये क्वेश्चन भी आता है कि वह प्रधानमंत्री जो राज्यसभा के सांसद सदस्य थे प्रधानमंत्री बनने से पहले, तो आप देखिए कौन कौन थे प्रधानमंत्री बनने से पहले राज्यसभा के सदस्य? इंदिरा गांधी, इंद्र कुमार गुजराल और मनमोहन सिंह। ये तीनों प्रधानमंत्री बनने से पहले राज्यसभा सांसद या सदस्य थे, इंदिरा गांधी, इंद्र कुमार गुजराल और मनमोहन सिंह। पीएम बनने वाले प्रथम राज्यसभा सदस्य या सांसद कौन थे? तो इंदिरा गांधी पीएम बनने से पहले प्रथम राज्यसभा सांसद भी जो पीएम बनी थी। फिर इसके बाद आता है पीएम पद पर रहते हुए कौन से प्रधानमंत्री की मृत्यु हुई? इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू और लाल बहादुर शास्त्री। इन तीनों की प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए मृत्यु हुई थी, इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू और लाल बहादुर शास्त्री जी। फिर मनमोहन सिंह जी 1982 से 1985 तक आरबीआई के गवर्नर रहे थे तथा ये असम से राज्यसभा सदस्य थे। मनमोहन सिंह 1982 से 1985 तक आरबीआई के गवर्नर भी रहे थे तथा असम से राज्यसभा सदस्य रहे थे। जब भारत में उदारीकरण का दौर आया था, आपको बताया था, तब मनमोहन सिंह भारत के वित्त मंत्री थे। किसकी सरकार में? नरसिम्हा राव जी की सरकार में। नरेंद्र मोदी पीएम बनने से पहले गुजरात के सीएम थे तथा गुजरात के मणिनगर से विधानसभा सदस्य थे। नरेंद्र मोदी जी ऐसे पहले प्रधानमंत्री हैं जिनका जन्म स्वतंत्र भारत में हुआ है और वह प्रधानमंत्री जिसने कभी लोकसभा का सामना नहीं किया कौन थे? चौधरी चरण सिंह। इन्होंने बहुमत साबित करने से पहले ही त्यागपत्र दे दिया था। तो ध्यान रखना, भारत के वह प्रधानमंत्री जिसने कभी लोकसभा का सामना नहीं किया अर्थात बहुमत साबित करने से पहले ही त्यागपत्र दे दिया था, वो कौन है? चौधरी चरण सिंह।
अब आता है अविश्वास प्रस्ताव से हटने वाले भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? अविश्वास प्रस्ताव लाया गया उनके खिलाफ, तो अविश्वास प्रस्ताव से हटने वाले प्रथम प्रधानमंत्री थे वीरेंद्र प्रताप सिंह 1990, 1990 में वीरेंद्र प्रताप सिंह अविश्वास प्रस्ताव से हटने वाले भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। अब आपसे पूछ लिया जाए कि प्रथम कार्यवाहक प्रधानमंत्री कौन बने थे, तो गुलजारी लाल नंदा भारत के प्रथम कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने थे। और ये अब तक कितनी बार बन चुके थे प्रधानमंत्री कार्यवाहक? तो गुलजारी लाल नंदा अब तक दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने हैं, ध्यान रखना। पहली बार बने थे 1964 में जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु पर, और दूसरी बार बने थे 1966 में लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु पर। ध्यान रखना, दो बार गुलजारी लाल नंदा कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने हैं भारत के। फिर आप देखिए इसके बाद आता है, भारत में दो प्रधानमंत्री ऐसे हुए हैं जो लाल किले पर ध्वजारोहण नहीं कर सके, अर्थात इनका कार्यकाल छोटा था। भारत में दो प्रधानमंत्री ऐसे हुए हैं जो लाल किले पर ध्वजारोहण नहीं कर सके, अर्थात 15 अगस्त या 26 जनवरी को ध्वजारोहण नहीं कर सके वहां पर। तो एक है चंद्रशेखर, जिन्हें युवा तुर्क भी कहा जाता था, और दूसरे हैं गुलजारी लाल नंदा। फिर आता है वह प्रधानमंत्री जिनका जन्म जन्मदिन प्रति चार वर्ष बाद आता है, अर्थात उनतीस फरवरी को आता है। कौन है? मोरारजी देसाई एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिनका जन्मदिन प्रति चार वर्ष बाद आता है, अर्थात उनतीस फरवरी को आता है। अब आपसे पूछ लिया जाए कि वर्तमान में प्रधानमंत्री पद पर अब तक कितनी बार शपथ ली जा चुकी है, तो 26 बार प्रधानमंत्री पद पर अब तक शपथ ली जा चुकी है। फिर इसके बाद आता है राष्ट्रपति द्वारा स्वविवेक के अनुसार सबसे बड़े दल या गठबंधन के नेता को प्रधानमंत्री के पद पर कब नियुक्त किया गया था? 1979, उन्नीस में राष्ट्रपति द्वारा अपने खुद के विवेक के अनुसार सबसे बड़े दल या गठबंधन के नेता को प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त किया गया था, जब नीलम संजीव रेड्डी ने मोरारजी देसाई वाली जनता पार्टी की सरकार के पतन के बाद चौधरी चरण सिंह को प्रधानमंत्री नियुक्त किया था। तो याद रखना, राष्ट्रपति द्वारा स्वविवेक के अनुसार सबसे बड़े दल या गठबंधन के नेता को प्रधानमंत्री के पद पर उन्नीस में नियुक्त किया गया था, जब नीलम संजीव रेड्डी ने, कौन थे नीलम संजीव रेड्डी उस समय राष्ट्रपति थे, ध्यान रखना। नीलम संजीव रेड्डी ने मोरारजी देसाई वाली जनता पार्टी की सरकार के पतन के बाद किसको प्रधानमंत्री नियुक्त किया था? नीलम संजीव रेड्डी ने चौधरी चरण सिंह को। इसके बाद आता है प्रथम प्रधानमंत्री जिसे लोकसभा चुनाव में हार का सामना करना पड़ा, कौन थी? इंदिरा गांधी। जवाहरलाल नेहरू जी के बाद इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी थी, तो प्रथम प्रधानमंत्री जिसे लोकसभा चुनाव में हार का सामना करना पड़ा था कौन थी? इंदिरा गांधी। अब आता है चार चार बार शपथ लेने वाले प्रधानमंत्री कौन है? जवाहरलाल नेहरू और इंदिरा गांधी, इन्होंने चार चार बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ली है। फिर आता है तीन तीन बार शपथ लेने वाले प्रधानमंत्री कौन है? अटल बिहारी वाजपेयी जी तीन बार शपथ ली इन्होंने। दो बार शपथ लेने वाले प्रधानमंत्री कौन है? मनमोहन सिंह जी, और वर्तमान में नरेंद्र मोदी जी ने भी दूसरी बार शपथ ली है। अब आपसे पूछ लिया जाए सबसे लंबा कार्यकाल प्रधानमंत्री के रूप में किसका है, तो वो है जवाहरलाल नेहरू का। और सबसे छोटा कार्यकाल पूछ लिया जाए तो किसका है प्रधानमंत्री के रूप में? अटल बिहारी वाजपेयी जी का है, तेरह दिन।
सबसे लंबा कार्यकाल जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री के रूप में और सबसे छोटा अटल बिहारी वाजपेयी का कार्यकाल प्रधानमंत्री के रूप में। अब अपन देखते हैं प्रधानमंत्री तथा परमाणु परीक्षण। सबसे पहला जो परमाणु परीक्षण किया गया था वो भारत में 18 मई 1974 को किया गया था। उस समय प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी। कहाँ पर किया गया था? तीन परमाणु परीक्षण हुए हैं, तीनों राजस्थान के जैसलमेर के पोकरण के खेतोलाई गांव की लोहारों की ढाणी में किए गए थे। तो पहला किया गया था 18 मई 1974 को, उस समय प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी। दूसरा किया गया था अठारह मई उन्नीस सौ ग्यारह मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को, उस समय प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी जी। और तीसरा किया गया था दो दिन बाद तेरह मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को, उस समय प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी। तो टोटल कुल छह परमाणु परीक्षण किए गए हैं। इंदिरा गांधी ने एक परमाणु परीक्षण किया था। दूसरी बार जब हुआ था ग्यारह मई को उन्नीस सौ अट्ठानवे को, उस समय तीन परमाणु परीक्षण हुए थे और उसके अगले दो दिन बाद तेरह मई को दो परमाणु परीक्षण हुए थे। तो भारत में कुल छह परमाणु परीक्षण किए जा चुके हैं। इसी कारण भारत का शक्ति स्थल क्या कहलाता है? पोखरण जैसलमेर, ये भारत का शक्ति स्थल कहलाता है। यह आपका हो गया भारत के प्रधानमंत्री का टॉपिक कंप्लीट। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ में बेल आइकन भी दबा लीजिएगा ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो।